हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश, आप देख रहे हैं nurses hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज अपन बात कर रहे हैं ESIC Hospital Alwar के अंदर एक नोटिफिकेशन वायरल हो रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, और उस नोटिफिकेशन के अंदर पाँच सौ इकतीस पोस्ट हैं, वो ईएसआईसी जो अलवर है उसके लिए दावा करती है और साथ में उसके अंदर स्किल्ड, सेमी स्किल्ड और इस प्रकार से उसने डिवाइडेशन कर रखा है फ़ीस का क्राइटेरिया। और जो फ़ीस है उसमें ग्यारह सौ रुपये, आठ सौ रुपये ऐसे करके वो फ़ीस है वो भी डिमांड कर रहे हैं। तो मैंने मेल भी किया था क्योंकि मेरे को ये फ़र्जी वैकेंसी लगी और फ़र्जी वैकेंसी लगी इस वजह से मैंने मेल किया था, बट मेल का अभी तक कोई रेस्पॉन्स तो आया नहीं है। और शायद और भी साथियों ने मेल किया होगा और ज़्यादा मेल देखने के बाद में उनको पता लगा होगा कि ऐसी कोई फ़र्जी वैकेंसी है। उसके बाद में उन्होंने डिसाइड किया है, एक नोटिस है वो उन्होंने जारी किया है और उस नोटिस के अंदर उन्होंने बताया कि जो ये वैकेंसी है ये बिल्कुल फेक है और इस प्रकार की जो ये Fake Vacancy है उसको अप्लाई ना करें। उन्होंने ये भी बताया कि जो ये नोटिफिकेशन है ये मिस्टर आजीविका एचआर कंसल्टेंसी सर्विस है इसके द्वारा निकाया निकाला गया है और जिसमें कि कॉन्ट्रैक्ट रिक्रूटमेंट है, पाँच सौ इकतीस पोस्ट इसमें बताई गई है ESIC Hospital Alwar के लिए, और इसमें जो फीस है वो भी इसमें डिमांड कर रहा है। तो इस प्रकार की अगर कोई भी वैकेंसी आपको फ़ीस वगैरह डिमांड करता है तो इसमें ESIC Hospital जिम्मेदार नहीं होगा, क्योंकि ये फेक जो नोटिफिकेशन है ये वायरल हो रहे हैं। अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो इसमें जो आपका है फेक नोटिफिकेशन के चक्कर में आपकी जो फ़ीस है वो यहाँ पर पे हो जाएगी और आपको कोई फ़ायदा यहाँ से नहीं मिलने वाला। पहले भी ऐसे वैकेंसी आ चुकी हैं और जिसमें आप थोड़ा सा ये दिमाग लगा लीजिएगा, जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसी आती है और जिसमें जो फ़ीस है वो ज़्यादा डिमांड करता है तो वहाँ पर आपको डाउट हो जाना चाहिए, क्योंकि जो परमानेंट वैकेंसी होती है उसमें इतनी फ़ीस नहीं होती है और जो कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसी है और वो भी किसी एजेंसी के थ्रू और फिर इतने जो पैसे है वो डिमांड करते हैं, तो ये वहाँ पर आपको समझ जाना चाहिए। इसी वजह से बहुत से जो हॉस्पिटल है उनके नाम से ये वैकेंसी निकालते रहते हैं फ़र्जी। तो जो डीन है उसने आज क्लियर कर दिया है और ये नोटिस निकाल दिया है ESIC Hospital Alwar के जो डीन है उसने बताया है कि ये जो रिक्रूटमेंट है बिल्कुल पूरी तरीके से ये फ़र्जी रिक्रूटमेंट है और इस प्रकार के जो फ़र्जी है उनके ऊपर आपको ध्यान नहीं देना है। कोई भी अगर वैकेंसी आती है तो ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपको विजिट करना है और वहाँ से देखना है। ऑफिशियल वेबसाइट है E S I C dot N I C dot in, इसके ऊपर आप विजिट करोगे तो आपको पूरा जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगा। आगे से ऐसे कोई भी अगर फ़र्जी नोटिफिकेशन आते हैं तो उनसे बचें। और बस यही था इस वीडियो के अंदर। अगर वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, जिससे कि वो भी फ़र्जी नोटिफिकेशन से बच सकें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। Thank you.